वो pashupati paras जो लोकसभा चुनाव के बाद से अलग थलग पर गए थे, जिनका लोकसभा चुनाव के बाद पार्टी कार्यालय पटना से छीन लिया गया और chirag paswan को सौंप दिया गया, अब वो तय कर चुके हैं कि बिहार विधानसभा चुनाव के लिए वो तैयारी करेंगे और तैयारी ऐसी करेंगे कि शायद chirag paswan पर भारी पड़ जाए, chirag paswan को कम सीटें मिले। अब पूरी कहानी क्या है और pashupati paras कैसा तैयारी कर रहे हैं, इन सब मुद्दों पर हम विस्तार से बात करेंगे। लेकिन उससे पहले नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है, आप जनता जंक्शन देख रहे हैं और कैमरे के पीछे हैं पप्पू सिंह। वो pashupati paras जो लोकसभा चुनाव में एकदम अकेले पड़ गए थे, याद कीजिए पहले लोकसभा चुनाव में एनडीए की तरफ से टिकट न मिलने पर पहले एनडीए का साथ छोड़ा, उसके बाद केंद्रीय मंत्री पद से इस्तीफा दिया और उसके बाद जब वो अलग थलग पड़ गए, कोई और रास्ता उनको नहीं सूझा, तब उन्होंने बाहर से एनडीए को अपना समर्थन दे दिया। अब वो pashupati paras जो है एक बार फिर से अपना दांव आजमाना शुरू कर चुके हैं और हो सकता है कि उनका ये दांव जो है chirag paswan के लिए भारी पड़ जाए। अब ये बात हम क्यों कह रहे हैं, क्योंकि pashupati paras ने 31 जुलाई को अपने पार्टी का बैठक बुलाया है। ये बैठक ऐसा है कि इसमें पूर्व सांसद, पूर्व विधायक, विधान परिषद और प्रखंड स्तर तक के अधिकारी जो हैं वो सब इसमें शामिल होंगे। उसके अलावे हर तरीके के पार्टी के पदाधिकारी इस कार्यक्रम में शामिल होंगे और इस कार्यक्रम में, इस बैठक में इस बात पर चर्चा की जाएगी कि पार्टी बिहार विधानसभा चुनाव 2025 के लिए कैसे तैयारी करे और आगे क्या करना है। अब आप इस बात को समझिए कि अगर pashupati paras सही ढंग से तैयारी करते हैं तो chirag paswan को इसका नुकसान होगा। chirag paswan को इसका नुकसान क्यों होगा? क्योंकि chirag paswan की कुछ सीटों पर pashupati paras अपना महत्व बना लेंगे, अपना दबदबा कायम कर लेंगे और फिर एनडीए जो है हो सकता है कि pashupati paras को तवज्जो दे, और तवज्जो अगर देती है pashupati paras को तो इससे सबसे ज्यादा अगर किसी को नुकसान होगा तो वो नुकसान होगा chirag paswan को। और इसलिए हमने शुरुआत में ही ये कहा कि pashupati paras ऐसी तैयारी कर रहे हैं जिससे शायद chirag paswan पीछे छूट जाएंगे और chirag paswan को भारी नुकसान होगा। हमने लोकसभा चुनाव के बाद से लगातार इस बात को ध्यान से देखा है, इस बात पर कई खबर किया है कि pashupati paras कई मौकों पर इन सब चीजों को ठीक करना चाहें। उससे पहले chirag paswan कई मौकों पर सब कुछ ठीक करना चाह रहे थे लेकिन हो नहीं रहा था। अब pashupati paras जो है chirag paswan के मंत्री पद के शपथ ग्रहण के बाद जो है उनको सोशल मीडिया साइट एक्स पर बेटा कह करके संबोधित करते हैं उसके बाद उनको तमाम चीजों की याद दिलाते हैं कि हमने अपने कार्यकाल में जो काम किया है वो बाकी रह गया है तो उसको तुम पूरा करना। और उसके बाद चिराग पासवान का इस पर कोई जवाब नहीं आता है और इस कारण से बाद में ये लगने लगा था कि जिस चीज को pashupati paras बिल्कुल ठीक कर देना चाहते हैं वो शायद कभी ठीक हो ही नहीं सकता है। उसके बाद खबरें आती हैं कि उनका पटना स्थित कार्यालय छीन लिया जाता है और छीन करके चिराग पासवान को दे दिया जाता है। बाद में खबर यह आती है कि चिराग पासवान को जिन शर्तों पर कार्यालय दिया गया है उसमें एक बड़ा शर्त यह है कि वो रेंट जो है दस गुना ज्यादा अमाउंट में पे करेंगे। और उसके बाद खबरें ये आती है कि pashupati paras जो है इस चीज को लेकर के हाईकोर्ट में पहुंच जाते हैं और अब मामला ये हो गया है कि pashupati paras अपनी पार्टी का बैठक इसलिए बुला रहे हैं ताकि बिहार विधानसभा चुनाव दो हज़ार पच्चीस के समय उनकी पार्टी की रणनीति डिसाइड की जा सके और ये तय किया जा सके कि वो किस तरफ जाना चाहते हैं और क्या करना है। अब आप समझ लीजिए कि अगर pashupati paras इस बैठक में इस बात को तय कर लेते हैं कि वो बिहार विधानसभा चुनाव लड़ेंगे ही, तब इससे सबसे अधिक अगर नुकसान किसी को होगा तो चिराग पासवान को होगा। पहला ये कि अगर pashupati paras एनडीए में जाते हैं तो चिराग पासवान का सीट हो सकता है कि कम हो जाए, और दूसरा ये कि अगर वो एनडीए का दामन छोड़ करके इंडिया गठबंधन या महागठबंधन का साथ देते हैं तो ये होगा कि चिराग पासवान के वोट बैंक में एक सेंधमारी जो है pashupati paras कर सकते हैं। बाकी हमने आपको ये भी बताया था कि कैसे पासवानों के आरक्षण के मुद्दे पर चिराग पासवान का अभी तक बयान नहीं आया, लेकिन pashupati paras का बयान आया और nitish kumar से उन्होंने ये मांग कर दिया था कि अस्सी प्रतिशत आरक्षण दिया जाए। और इस बात से भी आप समझ सकते हैं कि pashupati paras जो है राजनीतिक तौर पर एक्टिव हो रहे हैं और ये एक्टिव होने के कारण चिराग पासवान को ही नुकसान होगा, ये तय है। बाकी इस खबर को लेकर के आप क्या सोचते हैं, pashupati paras के तैयारी को लेकर के आप क्या सोचते हैं और आपको क्या लगता है कि pashupati paras के तैयारी से चिराग पासवान को कितना नुकसान होगा? अपनी राय कमेंट के माध्यम से हम तक जरूर भेजिएगा और देखते रहिएगा Janta Junction.